मेरे परिवार जनों दिल्ली की भाजपा सरकार 36 गड़के विकास के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है लेकिन यहां जो कॉंग्रेस की सरकार है वो विकास के काम में नहीं बल्कि सिर्फ हवाई हवा हवाई बातें और दावों में जुटी रहती है कैसे चेति गड़ में बीजेपी सरकार का होने का बहुत बड़ा नुक्षान कि जबसे बीजेपी सरकार गई जब से ने लोग बैठे हैं कि अफ़रा नुक्षान कि मिण Universal के भायों बहनों को उठाना पड़ा है मेरे नौजवानों को उठाना पड़ा है केंद्र की भाजपा सरकार के बीते नव वर्षों में देश भर के गरीब परिवारों को करीब करीब चार करोड घर दे चुकी है कितने हैं कि जरा जोर से बोलिये कितने हैं कि चार करोड घर हम चाहते थे कि 36 गड़के गरीब परिवारों को भी पी-एम आवास योजना का अधिक से अधिक लाब मिले लेकिन कॉंग्रेस की सरकार यहां 36 गड़के गरीबों के पक्के घर नहीं बनने दे रही है महिला कल्याण हो पी-एम स्वनिदी योजना हो हर गर जल योजना हो गरीब कल्याण चे लेकर युवा काउशल और रोजगार की हर योजना में कॉंग्रेस ने यहां की सरकार ने 36 गड़को बहुत पीछे पहुचा दिया है मेरे परिवार जनों कॉंग्रेस जिस तरह गोटालों की राजलिती करती हैं उसमें जिर्फ उसके नेताओं की तीजोरी भरती है परती है ना लूट रहे ना गरीब कल्यान में भले पीछे हो लेकिन प्रस्टाचार में 36 गड़की कॉंग्रेस सरकार लगातार आगे बढ़ रही है आप कल्पना कीजिए मैं तो सोच भी नहीं सकता हूं देशमासी भी सोच नहीं सकते गरीब से गरीब इंसान भी सोच नहीं सकता आप कल्पना करिए अगर कोई गाय के गोबर में भी प्रस्टाचार करे तो उसकी मानसिक्ता क्या होगी 36 गड़की बहनों से वादा तो किया था शराब बंदी का लेकिन कॉंगरेस ने शराब की बिक्री में ही गोटाला कर दिया 36 गड़ खनीज संपदा से इतना समर्द राज्य है केंद्र की भाजपा सरकार ने डिस्ट्रीक मिनरल फंड योजना बनाई हमारा मकसद था कि जिन जिलों से खनीज संपदा निकलती है तो उसका एक हिस्सा उसी खेत्र में विकास के लिए खर्च किया जाए हम चाहते थे हमारे आदिवासी बैनों भाईयों को इसका सबसे ज्यादा लाब मिले लेकिन यहां की प्रस्ट कॉंग्रेस सरकार ने इसको भी नहीं छोड़ा 36 गड़ की खनीज संपदा को कॉंग्रेस के उनकी जो पार्टिये ने वो कॉंग्रेस के ATM की तरह उप्योग किया जा रहा है ATM की तरह जूठा प्रचार और आकंध ब्रस्ताचार यही 36 गड़ कॉंग्रेस सरकार की पहचान है